नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अभीशेक क्लासिस के यूटूब चेनल पर और बताइए कैसे हो आप सब आसा करता हूँ ठीक होंगे देखिए दोस्तों आने वाला भविस देरोजगारों का दिख रहा है कहीं न खहीं देरोजगारों को सरकारी नौकरियों के चांस बहुत जादा आ रहे है अब मैं आपको भारत देश का एक ऐसा राज बता रहा हूँ जिस राज के अंदर आपने फॉर्म एपलाई किया तो सर रसनी से लेकर और कोई ओच वालिप किसन ले रखी है तो फॉर्म जरूर भरना है आए तो बिना टाइम गवाए इस मेहटफोन वीडियो फर फॉकस रखिएगा बिलकुल स्टेब बाई स्टेब समझाने की कौशिश कर रहा हूँ लाइक का बटन दवा देना और चैनल पर पहली वार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है सब्सक्राइब करने के बाद ही आपको अभी से क्लासिस की सच्चाई का मालूम चलेगा तो मेरे दोस्ते यहाँ पर ध्यान दीजिएगा आप मैं बात कर रहा हूँ हर्यानार राज के अंदर आन के वाली है अब थोड़ा आप फोकस रखिए यह मैं आपके सामने एक डाटा प्रस्तूत कर रहा हूं इस डाटा को शमझने के वाद आपकी फटी की फटी रह जाएंगी देखिए मेरे भाई हर्याना राज की मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको विभाग दिखाई देगा यहाँ पर जिस विभाग के अंदर सुकृत पद है वह दिखाई देगे और एदर आपके जो खाली पड़े है बरतमान टाइम पर पद वो दिखाई देगे प्राइमरी एजुकेशन टीचर के जो पद है वह है आपके मेरे दोस्तो 90,665 है कितने पद है 90,665 सुकृत है लेक तो यहीं भी आपका सेकंडरी लेवल टीचर का है 62,928 पद जो है शुकृत है लेकिन अभी खाली पड़े है 25,534 है उसी प्रकार हायर एजुकेशन की बात करूँ तो 11,667 पद शुकृत है उनमें से 6,618 पद खाली चल रहे है पुलिस की बर्दी लेनी है तो मेरे भाई 78, 27,287 पद शुकृत है खाली पड़े है 24,965 सिचाई विभाग के अंदर 18,996 पद शुकृत है 9,951 खाली चल रहे है शुआस्त विभाग 25,445 सुकृत है 7,764 पद खाली पड़े है उसी प्रकार परिवेण विभाग 24,368 पद शुकृत है 8,599 पद जो है खाली पड़े है परिवेण विभाग में आपके रोडवेज बसो में कंडेक्टर और ड्राइवरों की भरती होगी और रोडवेज बस इस्टेंडो फर भी जो है ऑफिस में ऑफिस वालों के भी कर्मिचारियों की भी भरती होगी इसकिल डेपलेमेंट 10,600 पद शुकृत है 7,544 पद खाली ह पसुपालन विभाग 12,033 पद शुकृत है मेरे भाई 5,328 पद खाली चल रहे है P.W.D. विभाग जिसके अंदर बड़े-बड़े पद आते है J.E.N. बगेरा इसमें 11,226 पद शुकृत है 4,088 में पद खाली चल रहे है पत्रकार फर्विस की बात करे तो 3,777 पद शुक है उननेसे 2700 पद खाली चल रही है मईला एंवं बालकन्लयन विभाग 2481 पद सुकृत है उनने से 3170 पद खाली चल रहे है एंड खेल विभाग जो हरियाना खेल विभाग का गड़ माना जाता है लेकिन जब रोना आ जाता है इस परकार का आकड़ा देखते है कि हरियाना इस्टेड के अंदर भारत देश के लिए सबसे बड़े गौर्वान में पल रहता है जिस राज से बड़े बड़े खेल कूद में अपनी भागिदारी निवा चुके है तो यह खेल भाग में बात करूँ 2388 पद सुक्रित है उनमें से 1488 पद खाली चल रहे है पूरा आकड़ा देखू शुक्रित पदों का तो 3,61200 पद मेरे भाई सुक्रित है इतना ही नहीं इसके अलावा बहुत सारा डेटा में आपको बताने वाला हूँ यह जो डेटा बताया गया है एकदम सटक और इमानदारी के साथ बताया है क्योंकि मैं फालतू बातों पर विश्वास कम करता हूँ मैं बेरोजगार की फिलिंग अच्छी तरीके से समझना जानता हूँ यह एकदम सटक आकड़ा मैंने आपको प्रसूत किया है अब आप आगे की इस्टेप देखिएगा थोड़ा आप वोर्फर फोकस रखना ठीक है दोस्तों मैं बात करूँ हर्याना राज के प्रतेक विभाग के अंदर की तो हर विभाग के अंदर मेरे भाई मांसिक रूप से जेल रहे परिशानी कर्मिचारी कर्मिचारीों की इतनी किल्लते आ रही है जो भी विभाग मैंने आपको अभी बताई है इन सभी विभागों के अंदर बिचारे जो नियमित कर्मिचारी है जो गौर्रमेंट से कर्मिचारी है उनके इतना बोज आ चुका है वो पूरी तरीके से काम ही नहीं कर पा रहे है कहीं ना कहीं मांसिक रूप से उनको तनाव यहां पर जेलना पड़ रहा है यह विलकुल मैं खास रिपोर्ट आपके लिए दे रहा हूँ मैं बात करू दोस्तो असी के दसक की असी के दसक में प्रदेश की जो आवादी थी वह सबा करोड थी तब भी जो है 4.50 लाख पड़ थे कितने पड़ थे 4.50 लाख और बरत्मान आवादी की बात करू तो आपका तीन करोड के एपरोक्स पहुच चुकी है फिर भी वही हाल है सैम वही 4.50 लाख के पड़ शुक्रित किये गए है सरकार में बोट तो आप ही देते हो ना आप जब वोट अपकी बार देना तो इस आखड़े को जरूर बता देना मैं बादा करता हूँ जो बोट मांगने कड़े को आप बताओगे इस्क्रीन सोट लेकर रख ले जा बरतमान आबादी की बात करू तीन करोड से अधिक है फिर भी वही का वही हाल है मेरे भाई दस लाख करमचारी होने चाहिए कम से कम तीन करोड की आबादी पर तब जाकर कई न कई करमचारी ठीक ढंग से काम कर फाएंगे और वहां की जो जनता है वहां के जो रहने वाले हैं उनको अच्छे से जो है अपना काम करवाने में कोई दिक्यत नहीं आने वाली लेकिन ऐस नहीं होने वाला क्योंकि बोट आप देते हो मेरे भाई दस लाख करमचारी होने को तो दूर की बाद यहां पर तो 13,462 करमचारी की कटोती और करदी है इन 4,5,4 लाख में से अभी बता रहा हूं आकड़ा देखते चलिए आप लोगों के काम नहीं हो रहे हैं लोग गुष गुषा में है करमचारी गुषा में है क्या करें क्योंकि जब आप किसी भी बिभाग के अंदर जैसे उस सपूच करी ओदारें के लिए बैंक में जाओगे वहाँ पर आपकी भीड बढ़ गई है लोगों की वहाँ पर करमचारीों की किलत है आपको एक पास्वुक की एंट लाइन में हुए होते भी क्योंकि करमचारीों की कमी है इसलिए परिशानी आ रही है बजट बहुत है सरकार के पास लेकिन कौन सुने बेरोजगारों की कौन सुने यहाँ पर गरीव जनता की कही न कई दिक्केत को सामना करना फड़ रहा है लोगों को और करमचारीों को एं बश्टाचार पर जो कमपनिया जो बिभाग रोक लगाता है जो बश्टाचार करता है उसको पकड़ता है मेरे भाई जो बश्टाचार बिभाग है उसके अंदर ही करमचारी नहीं है तो फिर रोक कैसे लगेगी बश्टाचार पर एक करमचारी क्या पूरे प्रदेश में रोक लगा देगा वश्टा चार पर, 24 पद होने चाहिए, जिनमेंसे मात्र एक पद है बेचारा, अब उससे कैसी बन रही होगी, उसको ही मालुम है, बात करूं मैं इस्टेड विजिलेंस बिभागी की, तो यह भी जो है वश्टा चार पर लगाम लगाता है, इसके अंदर 533 जो है सुक्रित पद है, लेकिन 47 में पद रिक्ट चल रहे है मेरे भाई, देख लीजे आप क्या हाल है, एंड बात करूं मैं लाकों बेरोजवारियों का जो सपना रहता है, गुरूप C की भरती में फर्म अप्लाई करने का, तो मेरे भाई, 32 हजार पदों पर आपका नाराज्य के अंदर उसका नाम है CET, तो CET आपका जो है नमंबर में होगा, कि नमंबर महाई के बाद रिकॉर्ड तैयार होगा, कि कितनों ने CET पास की है, अब कितनी जो है भरतिया निकाली जाए, ठीक है, यह कहना है, वहाँ के बड़े-बडे मंत्रियों का और डिपार कि पूरे देश के अंदर हर्याना राज्य ऐसा है, जहां पर सबसे ज़्यादा वेरोजगारी है, 37% का यहां पर आकड़ा आया है, तो आप खुद देख लीजे, अब युबाव में कमी एक चीज़गी देखी जाती है, कि मेरे बार बार मुझ से निकल रहा है हर्याना, तो आरे राज्य में ही लग जाई नौकरी तो बहुर मज़दार बात है, सरकारी नौकरी लेनी है, तो दूसरे राज्यों में फौर में जाकर एपलाई करिएगा, वहां भी इनसान रहते हैं, तो बिल्कुल कोई दिक्कित नहीं मिलेगी, सलेक्सन लेना भी आसान है, दूसरे राज्यों में फौर में अपलाई करने से, सबजदार बनिये अगर सरकाली नौकरी चाहिए तो आपको, बाकी तो आपकी खुद की मर्जी आप भी बड़े महान भाव हो, थोड़ा इस्तिती देख लीजे आप रिपार्टमेंट ली, पदो की इस्तिती में बता देता हूँ कर्मेचारियों की, पहले की बात करूं दोस्तो, 4,88,808 पद सुक्रे थे, लेकिन अब की अगर बात की जाए, तो 4,45,398 पद सुक्रे थे, क्योंकि 13,400 पदों की जो हैं कटोती कर दी है, ठीक है, कटोती आप कर ली जिये, लेकिन कटोती करने के बाद कम से कम इतने पदों पर बरतिया तो निकालिए, पद कितने खाली चल रहे हैं, एक लाक ब्यासी हजार और 470 में पद, यानि कि लमसम दो लाक के करीब हरियाना राज्ज के अंदर पद खाली चल रहे हैं, तो कही ना कहीं आपके लिए आने वाले टाइम पर गॉर्डन चांस है, अब आपके दम ना चाओंगा, स्क्रीन सॉट ले लीजेगा, यह बासकर जो न्यूज पेपर है, उसके मागदम से आकड़ा बताया गया है, बिल्कुश सटिक और इमानदारी के साथ बताया है, आप इस चीज पर गौर करिएगा, पढ़ाई कीजेगा, आने वाले टाइम पर भविस्ष आ अपका ही है, अपने सपनों पर अडिक रहिए, लगे रहिए, महनद करते रहिए, अपने माता पिता का एक दिन सपना पूरा हो जाएगा, आपका भी फ्यूचर एक दिन बनेगा, ऐसी जानकारी ओफर अपडेट रहिए, क्योंकि ऐसी जानकारी आपको जाग रुक बनाती ह पढ़ने के लिए उत्सुकता पढ़ा करती है आपके दमाग को चार्जिन करती है आप अपने mobile को discharge होने पर charge कर लेते हो क्योंकि आपके पास charger है लेकिन दमाग को अगर charge करना है तो अभी से classes पर बने रहिये अभी से classes आपके दमाग को रोज जो है अपडेट करता रहता है विल्कुल यापड सटिक और इमानदारी के साथ जानकारी मिलती है एन सोसल मीडिया पर जो भी जूट बोलेगा उसका परदा फास भी किया जाता है आएए अभी से क्लासिज के साथ मिलकर आपके भविश को समालते है आने वाले फीचर के बारे में सही रास्ता देखते है जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब अबस कर देना दोस्तों थेंक्यू धन्नवाद जै हिंद, जै बारत